तो नमस्कार, मैं डॉक्टर दुर्गा शंकर शुक्ला, मैं हेल्थी इंडिया चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज दोस्तों जानते हैं कि ABG का इंटरप्रिटेशन कैसे करते हैं। आइए कैसे करते हैं, चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो को। ये ABG मशीन है, ABG कार्ड दिए गए, दोनों को अलग भी कर सकते हैं मशीन को। कार्ड को मशीन में दिखाएगा कैसे इंसर्ट करते हैं, और सैंपल यहाँ छोटे से गोला होता है इसी में डालते हैं। पॉइंट फाइव एम एल से कम ही सैंपल लेते हैं, point four point five M L sample लेते हैं और स्लो पुश करते हैं और ABG रीडिंग आ जाती है विद इन फाइव सेकेंड में। ये देखिए मशीन कार्ड और मशीन दिखाई गई है। ये कार्ड का है, ये चिप लगी होती है, देख रहे हैं चिप है, एक्सपायरी एक्सपायरी डेट इसमें होती है, सब चेक कर लिया जाता है। आइए दोस्तों, ये ABG की रिपोर्ट होती है जिसमें पीएच क्या आता है, पीएच की रीडिंग आई है। पीएच नॉर्मल वैल्यू होती है seven point three five to seven point four five होता है। पीसीओ टू होता है थर्टी फाइव से फोर्टी फाइव होता है, और पीओ टू होता है सेवेंटी टू वन हंड्रेड होता है। बाइकार्ब होता है ट्वेंटी टू ट्वेंटी एट होता है। बाकी इसमें सोडियम पोटेशियम की सोडियम पोटेश सोडियम की नॉर्मल वैल्यू वन थर्टी फाइव से फोर्टी फाइव होती है, पोटेशियम की थ्री पॉइंट फाइव से फाइव होती है। क्लोराइड क्या होता है नाइन्टी फाइव से वन हंड्रेड टेन होता है, और ग्लूकोज ब्लड में कितना सत्तर से एक सौ दस होता है, और लैक्टेट क्या होता है जीरो पॉइंट फाइव से तक टू तक होता है। ये ABG की रिपोर्ट है जिससे हम ABG का इंटरप्रिटेशन करते हैं। आइए, ये ABG की रिपोर्ट ये भी है जिसमें इलेक्ट्रोलाइट में सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड और कैल्शियम भी दिया गया। क्लोराइड कितना होता है नाइन्टी एट से वन हंड्रेड सेवन तक वैल्यू होती है। ये भी रिपोर्ट आप देख सकते हैं जिसमें गैसेस की वैल्यू दी गई है, इन्होंने ये पास्कल्स में दिया है, किलो पास्कल्स में दिया है। अब आते हैं ABG का इंटरप्रिटेशन कैसे करते हैं। अगर पीएच, पीएच जो होता है एसिडिटी और एल्कलिनिटी डिसाइड करता है। अगर पीएच सेवन पॉइंट थ्री फाइव से कम होता है तो, तो ब्लड का, का माध्यम एसिडिक होता है। अगर पीएच सेवन पॉइंट फोर फाइव से ज़्यादा होता है तो ब्लड का माध्यम बेसिक होता है, एल्कलिनिटी होता है। पीसीओ टू क्या होता है, अगर सीओ टू बढ़ा होता है तो मतलब ब्लड एसिडिक है, और पीसीओ टू की वैल्यू क्या होती है थर्टी फाइव से फोर्टी फाइव होती है। पीएच की नॉर्मल रेंज क्या होती है seven point three five to seven point four five होती है। बाइकार्ब होता है, बाइकार्बोनेट क्या है बेस होता है। अगर बाइकार्ब बढ़ा हुआ तो मतलब बेसिक है, ब्लड का नेचर क्या है बेसिक है। वो बाइकार्ब कितना होता है नॉर्मल वैल्यू twenty two to to twenty six या ट्वेंटी एट किसी में। और पी ओ टू क्या होता है ये, ये हाइपोक्सीमिया शो करता है, ये एट्टी टू हंड्रेड होता है।
अब ABG का इंटरप्रिटेशन देख लेते हैं, कब एसिडिक होता है, अब कब बेसिक रेस्पिरेटरी अल्कलोसिस होगी, कब रेस्पिरेटरी एसिडोसिस होगी, मेटाबॉलिक एसिडोसिस होगी, मेटाबॉलिक अल्कलोसिस होगी, मिक्स्ड एसिडोसिस होगी और मिक्स्ड अल्कलोसिस होगी। जब देखिए रेस्पिरेटरी एसिडोसिस में क्या होता है, पीएच कम होगा तो पीसीओ2 ज़्यादा होगा और बाइकार्ब नॉर्मल और या ज़्यादा हो सकता है। अगर अल्कलोसिस होगी रेस्पिरेटरी तो पीएच इंक्रीज होगा और पीसीओ2 डिक्रीज होगा और सेम बाइकार्ब नॉर्मल भी हो सकता और डिक्रीज कर कर सकता। और इसे मेटाबॉलिक एसिडोसिस में क्या होगा, पीएच डिक्रीज करेगा तो बाइकार्ब भी डिक्रीज करेगा और पीसीओ2 क्या होता है, नॉर्मल या डिक्रीज हो सकता है। मेटाबॉलिक अल्कलोसिस होगी तो पीएच इंक्रीज रहेगा तो क्या बाइकार्ब भी इंक्रीज होगा और वो पीसीओ2 नॉर्मल या इंक्रीज रहेगा। और मिक्स एसिडोसिस में क्या होता है, अगर पीएच डिक्रीज होगा तो बाइकार्ब भी डिक्रीज होगा और पीसीओ2 इंक्रीज होगा। मिक्स्ड अल्कलोसिस में क्या था, पीएच इंक्रीज होगा तो बाइकार्ब भी इंक्रीज होगा और पीसीओ2 डिक्रीज होगा। और इन सब चीज़ का कंपनसेशन रीनल करता है या रेस्पिरेटरी कंपनसेशन होता है। या मेटाबॉलिक एसिडोसिस होगी तो कंपनसेशन लंग्स करेगा, अगर रेस्पिरेटरी एसिडोसिस या अल्कलोसिस होगी तो कंपनसेशन कौन करेगा, रीनल करेगा। आइए पूरा देखते हैं। मेटा, अगर मेटा देखिए इसमें कंपनसेशन दिखाया गया है, मेटाबॉलिक सिस्टम है और रेस्पिरेटरी सिस्टम का। अगर मेटाबॉलिक एसिडोसिस होती है तो कंपनसेशन लंग्स कर रहा है। लंग्स क्या है का बहुत तेज़ी से फूल फूल रहा, पचक रहा, फूल रहा, पचक, हाइपर वेंटिलेट हो रहा है। अगर मेटाबॉलिक अल्कलोसिस होती तो लंग्स क्या था, हाइपोवेंटिलेट होता है। वैसे देखते हैं अगर रेस्पिरेटरी एसिडोसिस होगी तो क्या रीनल क्या कहता है, बाइकार्ब का रिटेंशन करती है। और रेस्पिरेटरी अल्कलोसिस होती है मतलब ब्लड में बेस की मात्रा ज़्यादा होती है क्योंकि बाइकार्ब एक बाइकार्ब बेस है तो इसका एक्सक्रीशन करती है। ऐसे कंपनसेशन होता रहता है, शरीर में एसिड बेस का बैलेंस बना रहता है, बनाए रखना बहुत ज़रूरी होता है। कभी कभी क्या होता है कि बैलेंस में सोडियम पोटेशियम इलेक्ट्रोलाइट की भी इम्बैलेंस हो जाता, पोटेशियम बहुत ज़्यादा हो जाता तो और पेशेंट की कंडीशन यूरिन आना बंद हो जाती, तो उस समय हम लोग क्या करते हैं कि अगर तुरंत डायलिसिस मरीज को करना ज़रूरी होता है तो मशीन मरीज को कहते हैं डायलिसिस पे ले लेते हैं, उस मशीन के थ्रू कर देते हैं और बाइकार्ब और ऑक्सीजन इस सब चीज़ का बैलेंस वेंटिलेटर से कर देते हैं। आइए देखते हैं इंटरप्रिटेशन में क्या होता है। अब रेस्पिरेटरी एसिडोसिस समझते हैं और रेस्पिरेटरी अल्कलोसिस में इसका कंपनसेशन बाइकार्ब और कितना कितने यूनिट होता है। जैसे रेस्पिरेटरी एसिडोसिस में क्या होता है, पीएच कम होगा, लेस देन 7.35 होगा, तो क्या होगा, रेस्पिरेटरी में पी सी ओ टू ज़्यादा होगा। अगर पी सी ओ टू ज़्यादा होगा तो पी उसको बैलेंस करने के लिए बाइकार्ब भी ज़्यादा होगा। अब आते हैं एक्यूट में क्या होता है। अब ये तो रेस्पिरेटरी एसिडोसिस, अब कंपनसेशन कितने का होता है। अगर एक्यूट कंपनसेशन में रेस्पिरेटरी एक्यूट केस है तो क्या अगर 10 यूनिट पी सी ओ टू बढ़ेगा तो 1 यूनिट बाइकार्ब बढ़ेगा। अब यही चीज़ क्रोनिक रेस्पिरेटरी एसिडोसिस होती है तो करेगा, अगर 10 यूनिट सी ओ टू बढ़ेगा तो 3 यूनिट बाइकार्ब से रेस्पिरेटरी अल्कलोसिस में क्या होता है, पीएच बढ़ा होगा और बाइकार्ब और P C, P C O two कम होगा, तो पी सी ओ टू कम होगा तो क्या होगा, बाइकार्ब भी कम होगा। बात समझ रहे ना। फिर इसमें कैसे कंपनसेशन, अगर एक्यूट कंपनसेशन है तो अगर 10 बाइकार्ब 10 पी सी ओ टू कम होता है तो 2 यूनिट बाइकार्ब भी कम होगा। अगर पी सी ओ टू क्रोनिक में क्या होगा, अगर 10 कम होगा तो बाइकार्ब 4 यूनिट कम होगा, ये क्रोनिक केस में होगा, क्रोनिक रेस्पिरेटरी अल्कलोसिस होगी तब। अब आते हैं पूरा मेटाबॉलिक में क्या होता है। अगर मेटाबॉलिक एसिडोसिस होती है तो उसमें क्या होता है, मेटाबॉलिक में क्या होता है, पीएच कम होगा तो बाइकार्ब कम होगा, अगर बाइकार्ब कम हो तो पीसीओ टू भी कम होगा। और इससे कैसा कंपेंसेशन कैसा, अगर एक, एक यूनिट पीसीओ टू कम होगा तो एक यूनिट बाइकार्ब भी कम होगा। ऐसे मेटाबॉलिक अल्कलोसिस में पीएच बढ़ा है तो बाइकार्ब बढ़ा होगा, और बाइकार्ब बढ़ा होगा तो क्या पीसीओ टू बढ़ेगा। अगर बाइकार्ब 2 यूनिट बढ़ता है तो पीसीओ टू कितना बढ़ेगा, 1 यूनिट बढ़ेगा। ये मेटाबॉलिक एल्कलोसिस का है। अब आते हैं एक पिक्चर में देखते हैं, इसको एक डायग्राम मेमोरी के रूप में ऐड कर लेते हैं। एक्यूट रेस्पिरेटरी एसिडोसिस में क्या होता है, एसिडोसिस होगी तो क्या होगा, एक्यूट रेस्पिरेटरी एसिडोसिस होगी या एक्यूट रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस होगी। तो वही जो पुराना पिक्चर, अगर 10 यूनिट मतलब पीसीओ टू बाइकार्ब बढ़ेगा एसिडोसिस में, एक्यूट वाले में, और एक्यूट रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस में 10 घटेगा तो 2 यूनिट बाइकार्ब घटेगा। पीसीओ टू का 10 यूनिट घटेगा तो 2 यूनिट बाइकार्ब घटेगा। अगर एक क्रोनिक रेस्पिरेटरी एसिडोसिस होगी तो 10 यूनिट अगर पीसीओ टू बढ़ रहा तो 3 यूनिट बाइकार्ब बढ़ेगा। अगर यही मतलब एल्कलोसिस होगा तो अगर 10 यूनिट पीसीओ टू घट रहा है तो 4 यूनिट बाइकार्ब भी घटेगा। अगर मेटाबॉलिक एसिडोसिस है, मेटाबॉलिक एसिडोसिस में क्या होता है, अगर पी एसिडोसिस में क्या, अगर 1 यूनिट बाइकार्ब कम हो रहा तो 1 यूनिट पीसीओ टू भी कम होगा। अगर मेटाबॉलिक एल्कलोसिस में 2 यूनिट बाइकार्ब बढ़ रहा तो 1 यूनिट पीसीओ टू भी बढ़ेगा। ये भी आपको याद करने के लिए था, इसमें सही से याद करने के लिए प्लस वन कर देते हैं। हर जगह क्या आता है, एसिड एसिडोसिस है में प्लस वन करके दूसरी एल्कलोसिस की रीडिंग ले सकते हैं। ऐसे क्रोनिक रेस्पिरेटरी एसिडोसिस में प्लस वन करके थ्री के बाद फोर आ गया। ऐसे मेटाबॉलिक है तो वन प्लस वन कर दिया तो टू आ गया। इस तरीके से इसको मेमोरी में याद कर लेते हैं। अब और इसके बाद क्या कहते हैं, ABG इंटरप्रिटेशन तो आपको आ गया होगा कि एसिडोसिस क्या होगी, रेस्पिरेटरी एसिडोसिस क्या होगी और रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस क्या होगी, एक्यूट रेस्पिरेटरी एसिडोसिस क्या होगी और क्रोनिक रेस्पिरेटरी एसिडोसिस क्या होगी और एक्यूट रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस क्या होगी और क्रोनिक रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस क्या होगी, मेटाबॉलिक एसिडोसिस क्या होगी और मेटाबॉलिक एल्कलोसिस क्या होगी। कंपनसेशन क्या होगा, कंपनसेशन दो ही तरीके होते हैं, रीनल होते हैं और मेटाबॉलिक होते हैं। अगर मेटाबॉलिक एसिडोसिस होगी तो कंपनसेशन लंग्स करता है, अगर रेस्पिरेटरी एसिडोसिस या एल्कलोसिस होगी कंपनसेशन रीनल करता है। जिसमें रीनल करेगा तो उसमें बाइकार्ब का एक्सक्रीशन बढ़ाएगा या रिटेंशन करेगा। अगर ये दो पॉइंट होते हैं। अब आते हैं और इसके ABG के में और अगर पढ़ना है तो हम सबसे पहले में क्या पढ़ते हैं, कैलकुलेट एनायन गैप कैलकुलेट कर सकते हैं। नंबर दो पे इफ एनायन गैप इंक्रीज करा, कैलकुलेट डेल्टा एनायन गैप और करेक्टेड बाइकार्ब। नंबर थ्री क्या है, check pH and PCO2 and compensation adequate. इतना आपको होना चाहिए। धन्यवाद मित्रों, अगर ABG आपको आ गया हो और, और इन सब चीज़ों के सेटिंग वेंटिलेटर में होती है, वेंटिलेटर से दे के पेशेंट को रिवाइव करते रहते हैं। ABG की रिपोर्ट देख के वेंटिलेटर की सेटिंग डिसाइड करते रहते हैं, उसमें कितना टाइडल वॉल्यूम रखना है, कितना रेस्पिरेटरी रेट रखना है, आ, आ, प्रेशर कितना रखना है, अब कि कौन सा वॉल्यूम कंट्रोल पे लेते हैं वेंटिलेटर को, या प्रेशर सपोर्ट मोड पे लेते हैं, या प्रेशर कंट्रोल मोड पे लेते हैं, या एस I am B mode पे लेते हैं, एस I am B mode पे लेते हैं। तो ये, ये, ये सारे वेंटिलेटर के मोड होते हैं, इन्हीं के अनुसार सेटिंग होती है। इन्हीं के अनुसार ऑक्सीजनेशन डिसाइड करना, कितना ऑक्सीजन देना है, कितना रेस्पिरेटरी रेट रखना है और कितना टाइडल वॉल्यूम उसका रखना है। और सबका टारगेट एक पॉइंट होता, वो बहुत विस्तृत विस्तृत जानकारी है, उसके लिए वेंटिलेटर को पढ़ना पड़ेगा। मित्रों, आपको मैंने बहुत चीज़ें बताने की कोशिश की है, अगर आपको समझ में आया हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।